ओ।
नमस्ते दोस्तों, मैं आप सभी का स्वागत है। आज फिर हम एक आपके लिए एक विशेष रोग पर वीडियो लेके आए हैं कि जिन बच्चों के पेट में कीड़े हो जाते हैं उसका क्या उपचार करें। मैं आपको बताना चाहता हूं उसके लक्षण क्या हैं और उसका उपचार क्या है। पहला लक्षण दोस्तों, बच्चा हल्का पेट दर्द से हमेशा पीड़ित रहेगा। सेकंड, बच्चे के मुंह से लार बह रही होगी, जब सुबह उठेगा बच्चा उसके मुंह से लार बहती मिलेगी। थर्ड, बच्चे के सोने का पोस्चर अलग होगा, बच्चा घुटनों को छाती के लगा के सोएगा। अब आपको मैं बताना चाहता हूँ इसका उपचार क्या है। उपचार दोस्तों, ताज़ा आड़ू के पत्तों का एक चम्मच रस ले लीजिए और सुबह खाली पेट चार से पाँच दिन तक नियमित बच्चे को पिलाएं। इसका परिणाम इतना अच्छा है दोस्तों, सारे कीड़े पेट के निकल जाएंगे। अब एक और उपचार बता देता हूं, अगर यह उपलब्ध ना हो तो आप ये कर सकते हैं। मरुआ के ताज़ा पत्तों का एक चम्मच रस और उसमें एक ग्राम कबीला चूर्ण, इन दोनों को मिलाकर आप बच्चे को चार से पाँच दिन तक नियमित पिलाएं तो उससे भी उसको बहुत लाभ मिलेगा। सारे पेट के कृमि निकल कर बाहर आ जाएंगे। और आपको बताना चाहता हूँ, जिन बच्चों के पेट में कीड़े हो जाते हैं वह शारीरिक और मानसिक विकास रुक जाता है, वह बच्चा ठीक से सो नहीं सकता, ठीक से खा नहीं सकता। आपको बताना चाहता हूँ, बच्चों के विकास पे हमने एक और वीडियो डाली है, बच्चों की हाइट बढ़ाने के लिए वीडियो डाली है, उसका भी आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों, बच्चों के विकास संबंधी, हाइट संबंधी या फिर किसी भी तरह का कोई प्रश्न है तो आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, कमेंट में पूछ सकते हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। अगर इन रात्रियों में गर्भाधान किया जाता है तो पुत्री पैदा होने के ज़्यादा परिणाम आते हैं। दोस्तों, मैं आपको कहना चाहता हूं कि ब्रह्मचर्य का पालन जरूर करें, कम से कम छः महीने या फिर एक वर्ष या जितना ज़्यादा लंबा समय तक ब्रह्मचर्य का पालन कर सकते हैं उतना लंबा ब्रह्मचर्य का पालन करें। जैसे कोई किसान एक वर्ष के लिए खेत को खाली छोड़ देता है और फिर वह फसल उगाता है तो उससे अगले वर्ष उसको अच्छी और उत्तम क्वालिटी की फसल पैदा मिलती है, उत्तम क्वालिटी की फसल मिलती है। ज़्यादातर महिलाएं घबरा जाती है कि गांठ कैंसर की ना हो। मात्र दो या तीन परसेंट गांठें ही कैंसर में बदलती हैं, तो उसके लिए वो उपाय करें, खाने वाला चूना ले आएँ, खाने वाला। तो दोस्तों, अपनी संस्कृति को जानो, अच्छे से पहचानो, अपनी देश की गलतियों को मिटाओ, अपनी पहचान को मत मिटाओ। मैं आपको।